हाई गाईस वेलकम बेक टो मैं चनल वेलकम बेक टो आना दर ब्रैंड वेपिसोड अफ इस चैनल तो वाई आज हमारे पास करंड पिशाचिन्ने का स्टोडी आया है पर I hope so आप लोग समझ गए मेरे voice को सुनके कि आज का तबियत मेरा बहुत ज़्यदा खराब है मतलब extreme खराब सिर्फ आप लोग इलिए मैं शूट करने बैठा हुआ और आज मैं मुझे लग रहा था कि चलो आज का एपिसोड sacrifice कर देते पर मुझे पता है कि at least जितने भी लोग पिशाचनी का है एंड एक आप का स्टोड़ि यह पटना सही है स्टोड необход सब्सक्राइब करें तो बाकि आज थोड़ा ऐसा नाग में खुचली होगा तो थोड़ा एड़स्ट कर लेना क्यूंकि कंडिशन बहुत ज़्यदा खराब है तो बाकि शुरू करता स्टोडी उससे पहले अगर आप चल में नायों तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो कि बड़ कंडिशन बहुत ज़दा खराब हो रहा है हर वाक चीक भी किसब आ रहा है तो आप लोग प्लीज ऐसे ही आज का स्टोडी सुन लो अगले टाइम से ये सब कुछ नहीं होगा तो लेट स्टार्ट टुडेज पिसोड बेसिकलिए आज का एपिसोड आया है पटना से यह जो क पहानी है पर कंड पिशाचिनी सबसे अलग एक एंटीटी है तो सबसे महले इसका मैं डिस्क्रिप्शन दे रहा हूं कंड पिशाचिनी एक ऐसा टाइप का एंटीटी से जिसको सिद्ध कारने के लिए जिसको प्राप्त करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा महिनत करना पढ़ता है तब जाके वो आपके पास आता है या फिर आपका गुलाम बनता है बहुत सारे रूल से वैसा ही कुछ रूल्स मैंने पहले कुछ एपिसोर्ट में सुना दिया तो आप लोग चाहे तो डिस्क्रिप्रिशन में लिंक दे रहा हूँ सुन सकते हो बाकी वैसा सारा हमारे घर के पास में ही एक तांतरिक बाबाजी ने कंट पिशाचीन का या फिर बोल सकते हो कंट पिशाचीन को हासिल किया था तो बेसिकली हमारे उस गाउ के या फिर उस सोसाइटी के कोलोनी के जो भी आपका मन चाहे बोल सकते हो वहां के लोग उस तांतरिक को बहुत वज़ेश है क्योंकि अगर कोई भी बाबाजी के पास जाता था तो वो इंसान कभी भी नेराश हो के नहीं आता था एंड सारे हम लोग मतब सारी नाइबर्स को लगता था कि कुछ भी हो जाए बाबा जी जब तक हमारे साथ है हमारा कोई कुछ नहीं भी गार सकता तो गाईस सबसे पहले में कुछ इंसरेंस पढ़ता हूँ जिसके वज़े से वाके सारे लोग इस तांत्रिक को बेहद यकीन कर बेहत प्यार भी करते थे क्योंकि अगर उनका कोई भी प्रॉब्लम आता था गाउ में तो जैसे वह प्रॉब्लम बाबा जी को पता चला बाबा दी ने एक टोटका दिया और उस पती बतने को कहा कि देखो ये खाओ साथ दिन बाद आपको खुश खबरी सुनने को मिल जाएगा और मैं आशिरवत करता हूँ जो भी होगा बहुत स्वस्थ होगा जितना मुझे पता है आपका लड़का ही होगा तो वो सेम हुआ ऐसे करते करते बाबा जी ने बहुत सारी लोगों को मदद किया था अब आप लोगों को मैं बता दू यह जो कहानी है बैसिकली क्यों है जिसने मुझे इस स्टोरी सेंड किया एक दिन उसने मतलब उनका नाम उनने मेंशन के लिए मना किया और उनके दोस्त ने बाबाजी के पास गये और बाबाजी को ब और देखो मैं तुम को बता सकता अपर आप ऐसा है कि तुम किसी को कुछ बताओगे नहीं है तो मतले तिक किससे को बताइंगे नहीं हुग है थिकंव खुशनिंट नए फिर बाबाजिन ने कहां कि तो स्बेंने थैसे बाबा जी मुझे हम लोग को आपको उपर यके नहीं आप दिखा सकते हो तो बोला कि हाँ एक शर्ट में दिखा सकते हो अगर लोग तुम डरें नहीं तो हम लोग ने बोल दिया कि नहीं बाबा जी डरेंगे नहीं आप लोग आप दिखाओ हमें उसके बाद बाबा जी ने कह कि ठीक है आख बंद करो और दोनों को बोला कि तुम दोनों एक एक हाथ दो मेरे हाथ में और आख बंद करके रखो मैं क्या बताओ गायूस मुझे दिखा कि एक और तो बाबा जी ने बोला डर गया ना तो मैंने बोला बाबा जी ठीक है चलो तो फिर हम लोगों ने पूछा बाबाची बाबाची आपके लिए काम कैसे करते हैं तो बोला कि देखो इसके लिए बहुत ज़्यदा आपको मन्नत करना परता है तब जाके ये मिलता है तो मैंने भी वैसा किया और इसी कारन ये कन पशाचीने मेरे पास आया जो भी काम करने के लिए बोलता हूँ यह अराम से मेरा काम कर देते हैं तो हमने बाबा जी को का कि बाबा जी मुझे ना एक्जाम में पास होना है तो मैं कर देगी तुम बोला नहीं ऐसा नहीं है अगर तुम जीवन में बहुत कोई दिक्कत में हो उसका सवाल दे देगी उसक प्रेडिक्ट कर सकते हैं पास्ट के सारे काम मैं उनको पता होता है कि यह होने वाला यह फिर यह वह था ठीक है मतलब फ्यूचर को चेंज नहीं कर सकते फिचर देख सकते हैं तो फिर बाबाजी ने जो कुछ का में उनको ने सुना इसके बाद हम लोग घर आ गए तो मुझे अभी याद नहीं है क्या कहा था बाबा जी ने पर यह जो इंसरे जिसके कारान में ने सेंड किया यह स्टोडी यह स्टोडी वेसिकली है कि एक दिन हमारे मतलब घर में ऐसा नियूद आता है कि बाबा जी का देहान थो गया और बहुत बुरी तरीके से बाबा जी का देहान थ सकता है ऐसे होता है कि जिस रसी में कपड़े सुंगाते हैं ऐसा बाबा जी का खाल होता है ना वह खाल उधेड के ऐसे लटका रखा है और फिर भी हम लोगों ने पुलिस को इनफॉर्म किया कुछ भी पता नहीं चला कि किस ने किया क्यों किया उसके बाद और एक तांत्रिक बाबाजी आए थे जो कि बोल सकते उनका ही बंधों में जो भी है तो उन्होंने बोला कि हो सकता है कि देखो यह तो मैंने पहली बार सुनाएं कि यह जो करण पीशाची नहीं होता है इनको काम देना पड़ता है ज़र काम नहीं दोगो तो आपको उपर गुस्सा हो देते हो तो आपको ही शायद से कुछ कर देगा तो वही सेम चीज बाबाजी के साथ हुआ था एंड बाबाजी को उन करण पिशाचियों ने तलब वो करके वहाँ पे टंगा दिया था उसके बाद लिटरेली पुलिस को भी कुछ सबूत नहीं मिला एंड सारे गाव वाला कि दुखी भी थे कि वह एक अकलोता बाबाजी थे जो हम लोग का बहुत जादा है इंट्रेस्टिंग बहुत जादा नहीं लगा क्यूंकि मेरा हैं इसक्ता मूद नहीं बात नहीं कर पार हो तो दो तिन बात करो तो चीक हा रहा है नाक में होता है थोड़ा कुछ प्रब्ल वह अच्छा स्टोडी आएगा तो में आपको नेक्स्ट ऐसे वीडियो में तब तक लिए जाहिंद वांदे मातराव जाई शीराम माई सभी को